दोस्तों, अगर आप भी विराट कोहली और suryakumar yadav को सबसे खतरनाक बल्लेबाज मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, जब ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पहले T20 match में अंतिम ओवर में जीत के लिए भारत को 16 रनों की जरूरत थी और बल्लेबाजी के लिए ईशान किशन के साथ हार्दिक पांड्या मौजूद थे, आग उगलने को तैयार थे जोश हैजलवुड। फिर अंतिम ओवर में हुआ ऐसा घमासान जिसे देखकर दंग हो गया पूरा क्रिकेट जगत। तो आखिर कैसे ऑस्ट्रेलिया के जबड़े से छीनी भारतीय बल्लेबाजों ने ऐतिहासिक जीत। ऐसा क्या हुआ अंतिम गेंदों तक खेले गए मुकाबले में जिसने क्रिकेट इतिहास को पलट कर रख दिया? किसने लगाया इस मुकाबले में विनिंग छक्का? रोंगटे खड़े कर देने वाले मुकाबले की पूरी हाईलाइट हम आपको दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि विराट, सूर्य और हार्दिक में सबसे खतरनाक बल्लेबाज कौन है? नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, जब विश्व क्रिकेट की दो सबसे बड़ी टीमें ऑस्ट्रेलिया और भारत एक दूसरे से भिड़ने के लिए तैयार हों तो जबरदस्त घमासान देखने को मिलता है। ऐसे ही हमें एक बार फिर देखने को मिला जो इंडिया के सामने ऑस्ट्रेलिया की टीम मैदान पर आमने सामने हुई तो ईशान किशन और हार्दिक पांड्या ने अपने बल्ले से तांडव मचाकर ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ियों को दंग कर दिया। साथ ही पूरा क्रिकेट जगत हैरान रह गया। दोस्तों, इस मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया के पहले बल्लेबाजी करने का चुनाव और उनके खतरनाक बल्लेबाज ग्लेन मैक्सवेल ने भारतीय गेंदबाजों पर जमकर प्रहार करते हुए बुमराह से लेकर मोहम्मद सिराज तक की खूब पिटाई कर दी और इस बल्लेबाज ने केवल 40 गेंद पर तूफानी 90 रन बना दिए। उन्होंने इस पारी में 7 चौके और 3 छक्के जड़कर पारी को सजाया। वहीं अंत में बल्लेबाजी करने आए ट्रेविस हेड ने भी 30 गेंदों पर तूफानी 70 रनों की पारी खेलकर अपनी टीम को 20 ओवर में 210 रनों तक पहुंचा दिया और भारतीय बल्लेबाजों के सामने पहाड़ जैसा स्कोर खड़ा कर दिया। और यह लगने लगा कि भारत के बस की बात नहीं है, लेकिन असली तबाही तो अभी आने वाली थी। जी हां, एशिया कप में शानदार प्रदर्शन दिखाए शुभमन गिल ने इस मैच में भी उसी अंदाज में ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाजों पर टूटकर हमला बोलते हुए मैच को तहस नहस कर दिया। उन्होंने ईशान किशन के साथ मिलकर टीम के लिए अर्धशतकीय साझेदारी पूरी कर दी और केवल 10 ओवर में ही भारतीय टीम को इन दोनों बल्लेबाजों ने 105 रनों तक पहुंचा दिया। गिल और ईशान किशन ने अपने अर्धशतक अभी पूरे कर लिए, लेकिन कंगारू गेंदबाज मिचेल स्टार्क की रफ्तार वाली गेंद ने दोनों बल्लेबाजों के तूफानी पारी का अंत कर दिया और दोनों ओपनिंग जोड़ी पवेलियन के बाहर चली गई। लेकिन मैदान पर टीम की कमान संभालने suryakumar yadav मैदान पर आ चुके थे, लेकिन वो भी ऑस्ट्रेलिया की घातक गेंदबाजी के आगे ज्यादा देर तक मैदान पर टिके नहीं थे और वो 0 रन बनाकर पवेलियन के बाहर चले गए। ऐसे में भारतीय टीम को 3 सबसे बड़ा झटका केवल 2 ओवरों के भीतर ही लग गया, जिसके बाद अब मैदान पर KL Rahul के साथ ईशान किशन मौजूद थे, मगर KL Rahul भी ज्यादा देर तक टिक नहीं सके और केवल 10 रन बनाकर पवेलियन लौटकर भारतीय टीम को बहुत बड़ा झटका लग गया। इसके बाद भारतीय टीम को संभालने की पूरी जिम्मेदारी एक बार फिर एशिया कप की तरह ईशान किशन और हार्दिक पांड्या पर आ गई और दोनों खिलाड़ियों ने इस अंदाज में खेल को जारी रखा। ऑस्ट्रेलिया के सभी खूंखार गेंदबाजों की जमकर पिटाई करते हुए इन दोनों बल्लेबाजों ने भारतीय टीम को मुकाबले में बहुत आगे तक पहुंचा दिया। जी हां दोस्तों, ईशान किशन ने केवल 20 गेंद पर अपना अर्धशतक ठोक दिया, जिसमें उन्होंने 4 चौके जड़े और 3 छक्के। तो वहीं हार्दिक पांड्या ने भी शानदार बल्लेबाजी करते हुए अर्धशतक के करीब आ गए और इन दोनों बल्लेबाजों ने तूफानी बल्लेबाजी करते हुए भारतीय टीम को इस मैच में अंतिम ओवरों तक पहुंचा दिया। भारत के दोनों बल्लेबाज मैदान पर पूरी तरह से सेट हो चुके थे और भारतीय टीम को अंतिम ओवर में जीत के लिए 16 रनों की जरूरत थी।
टीम के लिए गेंदबाजी करने के लिए रफ्तार के सौदागर स्टार्क इन दोनों बल्लेबाजों के सामने गेंद लेकर खड़े थे। उनकी पहली गेंद पर हार्दिक पांड्या का बल्ला गरजा लॉन्ग ऑन के ऊपर से उन्होंने करिश्माई अंदाज में बेहतरीन चौका लगाकर रन बटोर लिया और कंगारू को अपना तेवर दिखाना शुरू कर दिया। इसके बाद भारतीय फैंस में भी अचानक जोश की नई लहर छा गई। मैदान में इंडिया इंडिया के नारे गूंजने लगे। तभी दूसरी गेंद पर मिचेल स्टार्क ने हार्दिक पांड्या को खतरनाक यॉर्कर डाला और हार्दिक पांड्या पूरी तरह से चकमा खा गए और उसे गेंद पर एक भी रन नहीं बना सके। और भारतीय टीम को जीत के लिए 4 गेंद में 12 रनों की अभी जरूरत थी। हर किसी की निगाहें हार्दिक पांड्या पर टिकी हुई थी। वहीं स्टार्क की तीसरी गेंद भी हार्दिक को चकमा दे गई, लेकिन इस गेंद पर पांड्या ने एक भी रन नहीं बटोर पाए। इसके बाद हौसले से बुलंद मिचेल स्टार्क रफ्तार में चौथी गेंद को लेकर फेंकने आए और हार्दिक पांड्या को फुल टॉस गेंद डाली और उन्होंने उस गेंद को छक्के में तब्दील कर दिया और भारतीय खेमे में जीत की एक बार फिर से लहर छा गई। और अब टीम इंडिया को जीत के लिए केवल 2 गेंद में 6 रनों की जरूरत थी और कोई जीत का जश्न मनाना शुरू कर चुका था, क्योंकि क्रीज पर अभी हार्दिक पांड्या मौजूद थे। लेकिन स्टार्क भी अपनी गेंदबाजी पर पूरा विश्वास रखते हैं और उन्होंने भी हार नहीं मानी। अपनी पांचवी गेंद पर इतनी खतरनाक डाली कि हार्दिक पांड्या ने एक बार फिर उस गेंद को हेलीकॉप्टर शॉट खेलकर छक्के में तब्दील कर दिया। भारतीय टीम को पहले वनडे मैच में कंगारू के खिलाफ जबरदस्त जीत से जीत दिला दी और पूरे स्टेडियम में खुशी की लहर छा गई। भारतीय खेमा भी खुशियों से झूम उठा और साथ ही हार्दिक पांड्या ने उसे छक्के के साथ अपना अर्धशतक जड़ दिया। तो दोस्तों, KL Rahul और suryakumar yadav में सबसे शानदार पारी किसकी लगी, नीचे कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी शानदार वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।